आपने अपने चैनल पे वो सारा चीज़ कर लिया, फिर भी आपके चैनल पे व्यू नहीं आ रहे। ऐसे बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर कहते हैं। तो मैंने सोचा कि कुछ अपने एक्सपीरियंस आज आप लोगों के साथ शेयर करूं और मैं आपको दिखाऊं कि मैं अपने वीडियोस को कहां कहां शेयर करता हूं और मुझे व्यूज़ मिलते हैं। एक चीज़ मैं यहां आपको क्लियर कर दूं कि आप लोगों के मन में सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि आप लोग सोचते हो कि अगर आप कोई टिप या ट्रिक या टिप्स जो भी कहीं अप्लाई करते हो अपने चैनल पे तो उसका इंस्टेंट रिजल्ट आपको मिल जाए। यानी आपने आज टिप लगाई और यहाँ से व्यू आने शुरू हो गए। आज कोई ट्रिक अपने चैनल पे लगाया या कोई सेटिंग आपने अपने चैनल पे आज की और दूसरे दिन से लाखों व्यूज़ आपको मिलने लगे। ऐसा नहीं होता, इस बात को आपको समझना पड़ेगा। इसके पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था, उसके ऊपर बहुत सारे ऐसे कमेंट आए थे, लेकिन आज मैं आपको सारे सवालों के जवाब दूंगा और दिखाऊंगा। मैं आपको बहुत ऐसी चीज़ें दिखाऊंगा, बताऊंगा जो आप शायद सोचे भी नहीं होंगे कि ऐसा भी किया जाता है। और YouTube के जितने बड़े यूट्यूबर हैं वो सारे लोग ये चीज़ करते हैं, लेकिन इस चीज़ को कोई बताता नहीं है। इसके अलावा YouTube के जो बड़े यूट्यूबर हैं जिनके मिलियन में सब्सक्राइबर और लाखों में व्यूज़ आते हैं, उनके साथ एक अच्छी बात यह है कि उनके सारे चैनल 2016 के हैं, बहुत पुराने चैनल है, 16-17 के चैनल है। हर बड़े कीवर्ड पे उनके वीडियोस रैंक पहले से ही है, इसलिए जब भी वो कोई वीडियो बनाते हैं तो उनके वीडियो रैंक हो जाते हैं और सब और ब्राउज फीचर्स में या फिर सर्च फीचर्स में वो वीडियोस आ जाते हैं बहुत आसानी से। और वो बड़े यूट्यूबर आज हम लोगों को ये कहते हैं कि तुम टैग पे काम करो, तुम टाइटल पे काम करो, तुम डिस्क्रिप्शन पे काम करो। काम तो करना ही है, इन सब चीज़ों पे काम करना है, लेकिन इसके अलावा भी और भी चीज़ें हैं जिस पे हमें और आपको काम करना है। आज के टाइम में यूट्यूब के अंदर जितना कंपटीशन है, इसके लिए अगर आप इस टाइटल, टैग और डिस्क्रिप्शन के अलावा कोई काम नहीं करेंगे तो आपके वीडियो रैंक होने बहुत मुश्किल है। सबसे इंपॉर्टेंट है व्यू लाना। आज के टाइम में यूट्यूब पे व्यू लाना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो व्यूज़ कैसे लाते हैं, कहाँ से लाते हैं, कहाँ कहाँ शेयर करते हैं, सारी जानकारी आज के इस वीडियो में दूंगा। इसलिए इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना आप लोग, और वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा कि कहाँ कहाँ वीडियो शेयर की जाती है और कहाँ कहाँ से व्यूज़ आपको आ सकते हैं। तो अगर ये पूरी जानकारी आपको चाहिए ना तो वीडियो को अंत तक देखना, पसंद आए तो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और ये सारी चीज़ें देखने के लिए चलते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन पे।
तो आ गए हम अपने लैपटॉप स्क्रीन पे। चलिए अब हम चलते हैं अपने क्रोम ब्राउज़र पे। ये हमारा क्रोम ब्राउज़र ओपन हुआ और आज मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं क्या-क्या करता हूँ, कहाँ-कहाँ अपने वीडियो शेयर करता हूँ, कहाँ-कहाँ अपने चैनल के लिंक को शेयर करता हूँ, कहाँ-कहाँ से मैं बैकलिंक बनाता हूँ। तो इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना। और एक चीज़ और बता दूं, आप ये मत सोचा करो कि आप वीडियो का कहीं लिंक लगा दिए, चैनल का कहीं लिंक लगा दिए तो आपको दूसरे दिन से भर भर के व्यू आने लगेंगे। ये फंडा वो नहीं है। ये जो मैं आज आपको बता रहा हूँ ये वो फंडा है बूंद बूंद से सागर भरने वाला। बूंद बूंद से सागर भरने वाली अगर कहावत आपके समझ में आती है तो वीडियो को पूरा देखना, नहीं तो आप यहीं से वीडियो को छोड़ सकते हैं। सबसे पहला जगह है जहाँ पे मैं अपने वीडियो को शेयर करता हूँ या फिर अपने चैनल के लिंक को शेयर करता हूँ, वो है फेसबुक। और ये मुझे लगता है कि आप सब लोग करते होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है।
क्योंकि फेसबुक सबके पास है। तो यहाँ के प्रोफाइल में आप अपने चैनल का लिंक लगा दें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे मेरे चैनल का लिंक लगा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, अगर आप वीडियो शेयर करते हो तो आपका वीडियो, एक वीडियो शेयर किया, उसके दस दिन बाद दस और वीडियो शेयर कर दिए तो पिछला वीडियो पीछे चला जाता है। लेकिन अगर आपके प्रोफाइल पे आपके चैनल के होम पेज का लिंक लगा हुआ है तो कोई भी आपके प्रोफाइल पे जाएगा तो उसको ये लिंक मिलेगा और वहाँ से वो आपके वीडियो पे जा सकता है और आपके वीडियो को देखेगा या फिर आपको सब्सक्राइब करेगा। तो वीडियो शेयर करना अलग बात है और प्रोफाइल में लिंक लगाना अलग बात है। तो अगर आपने अब तक फेसबुक के प्रोफाइल में लिंक नहीं लगाया है तो आज ही अपने प्रोफाइल में यूट्यूब चैनल का लिंक लगा लें। इसके बाद जो वेबसाइट आता है वो है ट्विटर। इसके बारे में भी आप सब जानते हैं, हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों का अकाउंट भी हो यहाँ पे। तो यहाँ के भी प्रोफाइल में आप अपने चैनल का लिंक लगा लें। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे ये देखिए मेरे चैनल का लिंक लगा हुआ है और अगर कोई मेरे प्रोफाइल पे आता है तो हो सकता है कि इस लिंक को क्लिक करे और वीडियो को प्ले करे और मुझे व्यू भी मिले और शायद वो सब्सक्राइब कर ले तो मुझे सब्सक्राइबर भी मिल जाए। तो यहाँ पे आप अपने वीडियो को ट्वीट भी कर सकते हैं और उसका लिंक अपने प्रोफाइल में भी लगा सकते हैं। तो ये जो प्रोफाइल में लिंक लगाने वाली बात है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी चीज़ को मैं आप समझाना चाहता हूँ कि प्रोफाइल में कहीं भी आपका सोशल साइट है, किसी भी सोशल नेटवर्क पे अगर आप हैं तो वहाँ के प्रोफाइल में अपने चैनल का लिंक जरूर ऐड करें, क्योंकि क्योंकि ज़्यादातर लोग आपके प्रोफाइल को देखते ही हैं, ओपन करते ही हैं अगर आपका कंटेंट वहाँ अच्छा है। अगर मैं यहाँ बात करूँ ट्विटर की तो यहाँ मेरे लगभग सोलह हज़ार फॉलोअर हैं, तो इसमें से मान लीजिए सोलह हज़ार में से कम से कम सोलह लोग तो देख ही लेंगे और कम से कम सोलह व्यू तो मुझे मिल जाएंगे, जबकि यहाँ मुझे कोई पैसे नहीं देने। ये हो गया दूसरा वेबसाइट। अब हम चलते तीसरे वेबसाइट की तरफ। ये है लिंक्डइन। ये दुनिया का बहुत फेमस वेबसाइट है, यहाँ पे बहुत सारे लोग पोस्ट और आर्टिकल लिखते हैं। तो आपसे मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप यहाँ पे जाके पोस्ट लिखे, आर्टिकल लिखे। अगर आप चाहें तो एक आध पोस्ट लिख सकते हैं, फिर भी अगर नहीं लिखना चाहते हैं सिंपली आप अपना यहाँ अकाउंट बनाइए, यहाँ पे अपना प्रोफाइल क्रिएट करिए और अपने प्रोफाइल में जो वेबसाइट का जो ऑप्शन होता है उसमें अपने चैनल का लिंक ऐड कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे चैनल का लिंक ऐड है। मैं ये सारे जो प्रोफाइल बनाता हूँ सिर्फ इसलिए बनाता हूँ, मैं ऐसा नहीं कि हर जगह लिखता रहता हूँ, नहीं, मैं एक आर्टिकल लिख देता हूँ और एक लिंक अपने वेबसाइट का और एक लिंक अपने यूट्यूब चैनल का वहां पे मैं ऐड कर देता हूँ अपने उस प्रोफाइल में, ताकि अगर कोई भी मेरे उस प्रोफाइल पे आए तो उसको मेरे वेबसाइट का या फिर मेरे चैनल का लिंक मिल जाए और वो मेरे चैनल पे जाए या फिर मेरे वेबसाइट पे जाए। तो इस तरह से मुझे फायदा होता है। तो इस तरह के बहुत सारे वेबसाइट हैं जहां पे आप कहीं भी आप वीडियो को डायरेक्ट शेयर कर सकते हैं, कहीं आपको वीडियो शेयर करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। जहां वीडियो शेयर करने का ऑप्शन नहीं मिलता है वहां के प्रोफाइल में आप अपने चैनल का लिंक ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से आप व्यूज ले सकते हैं। और इससे एक कमाल की चीज मिलती है बैकलिंक, यानी कि आपके यूट्यूब चैनल के लिए एक बैकलिंक मिल जाता है इस बड़े से साइट से, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है गूगल सर्च के लिए। ऐसा नहीं है कि आपका वीडियो सिर्फ यूट्यूब के सर्च में आता है, आपका वीडियो गूगल के सर्च में भी आ सकता है। और जिस दिन आपका वीडियो गूगल के सर्च में आ गया तो सही मायने में आपका वीडियो रैंक करेगा, इस बात की गारंटी है। मेरे तीन वीडियो गूगल के रैंक में आते हैं, गूगल सर्च में आते हैं और उन तीनों वीडियो पे एक एक लाख व्यूज हो गए। गूगल के व्यू में आना बहुत इंपॉर्टेंट है और वो ज्यादातर कब होता है, जब आपके चैनल के लिए बैकलिंक बने हुए हो, यानी दूसरे वेबसाइट के ऊपर आपके चैनल का लिंक लगा है तो वो बैकलिंक कहलाता है। तो आप अलग अलग सोशल साइट के अपने प्रोफाइल में अगर अपने चैनल का लिंक जोड़ते हैं तो ये सब बैकलिंक हो गए आपके चैनल के। तो ये हो गया। अब हम चलते हैं जो फोर्थ है, ये है कोरा। बहुत इंपॉर्टेंट वेबसाइट है ये, दुनिया का सबसे बड़ा सबसे फेमस क्वेश्चन आंसर वेबसाइट है। यहाँ लोग सवाल पूछते हैं और लोग ही उसके जवाब देते हैं। आप सवाल पूछिएगा, हो सकता है मैं उसके जवाब दूं, या मैं सवाल पूछता हूँ, हो सकता है आप उसके जवाब दें। एक दूसरे से सवाल और जवाब पूछे जाते हैं। यहाँ भी बहुत ट्रैफिक मिलता है और यहाँ के भी प्रोफाइल पे आप अपने चैनल का लिंक लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं मेरे चैनल का लिंक यहाँ भी लगा हुआ है। इसके अलावा अगर यहाँ पे यूट्यूब से जुड़ा हुआ कोई सवाल है तो आप उसका यहाँ आंसर दे सकते हैं और उस आंसर में नीचे अपने यूट्यूब चैनल का लिंक दे सकते हैं कि अगर आपको ये आंसर समझ नहीं आया तो ये वीडियो आप जाकर देख लीजिए। तो इस तरह से यहाँ पे आपको प्रमोशन हो जाता है वीडियो का। लेकिन एक चीज यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि आप यहाँ पे ज्यादा लिंक शेयर नहीं कर सकते हैं, नहीं तो आपको यहाँ से बैन कर दिया जाएगा। और यहाँ पे इनकम भी होता है, सवाल पूछने के यहाँ पैसे मिलते हैं, लेकिन उसके लिए आप यहाँ अप्लाई नहीं कर सकते, बल्कि कोरा आपको खुद चुनता है कि आपको पैसे वो पे करना चाहता है कि नहीं चाहता है, आपको वो मोनेटाइजेशन में लेना चाहता है कि नहीं लेना चाहता है, ये कोरा चुनता है, यहाँ आप अप्लाई नहीं कर सकते। तो ये कोरा, अगर आपने अभी तक इस पर कोई अकाउंट नहीं बनाया है तो कोरा पे पहले अकाउंट बना ले और इसके प्रोफाइल में भी अपने चैनल का लिंक ऐड कर दें। इसके बाद का हम देखते हैं, अब हम देखते हैं पांचवा, और ये है पिंटरेस्ट। ये मेरा फेवरेट, ये पिंटरेस्ट है। इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई है लेकिन आप लोगों को पसंद नहीं आई, कोई व्यू नहीं आया उस पर और ना ही लाइक मिले हैं। खैर कोई बात नहीं। यहाँ पे देखिए, अगर आप यहाँ देखेंगे ना, ये मेरा प्रोफाइल है, छत्तीस हज़ार व्यूअर मंथली यहाँ पे यूनिक व्यूअर आते हैं, यानी छत्तीस हज़ार यूनिक व्यूअर, यानी नए नए यूनिक व्यूअर यहाँ छत्तीस हज़ार हर महीने मेरे इस पूरे अकाउंट पे आते हैं। तो इन छत्तीस हज़ार में से सिर्फ छत्तीस व्यू भी मुझे मिल गए तो मुझे फ़ायदा ही है, घाटा नहीं है। यही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर इन सब जगहों से एक एक व्यू भी हमको मिलते हैं तो उसमें हमारा फ़ायदा है, कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि यहाँ हमें पैसे नहीं देने, ना ही यहाँ किसी तरह का कोई हमें झमेला पालना है इस पे वीडियो शेयर करने के लिए। अच्छा, ये जितनी भी चीज़ें बता दें ना, इन पे वीडियो अपलोड नहीं करना है, वीडियो शेयर करना है, यानी अपने यूट्यूब पे वीडियो को प्ले करना है, शेयर बटन को दबाना है, वहाँ से आपको पिंटरेस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, सीधा क्लिक करिएगा और एक क्लिक में आपका वीडियो, आपका थंबनेल और आपका टाइटल और आपका डिस्क्रिप्शन, सारी चीज़ें लग लगा के यहाँ पे पब्लिश हो जाएंगी। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो मैं आपको अपने बोर्ड दिखाता हूँ, और यहाँ पे मेरे बोर्ड देखेंगे तो मैं यहाँ पे अब आपको अपने वीडियो दिखाता हूँ कि मैं अपने बोर्ड में अपने कितने वीडियोस को पोस्ट करता हूँ। ये देखिए, मेरे लगभग सारे वीडियो यहाँ पे मैंने शेयर किए हैं, आप देख सकते हैं। अब ये आप बोलेंगे कि भाई आपने कहा था पिंटरेस्ट पे शेयर करो व्यू मिलेंगे, तो मैं फिर आपको बता दूं पिंटरेस्ट पे शेयर करो तो व्यू नहीं मिलेंगे। ये कोई एक चीज़ नहीं है, इंडिविजुअली किसी एक चीज़ को आप ऐसा मत जोड़ के देखिए, इतने सारे चीज़ों को जोड़ के देखिए, इतने सारे वेबसाइट को जोड़ के देखिए कि इन सब में से एक एक व्यू मिलते हैं तो रोज़ बीस व्यू आपको मिलते हैं, या फिर आज नहीं मिलते हैं महीने, चार महीने, एक साल बाद जब रैंक होंगे, यहाँ भी रैंक होंगे, तो भी आपको यहाँ के व्यू वहाँ मिलेंगे। तो इसलिए बस आप शेयर, मैं बस शेयर करता हूँ क्योंकि यहाँ कोई खर्च नहीं लगता है, कोई चीज़ नहीं लगती है, तो मैं सिर्फ शेयर करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि अगर आपको समझ में आती है तो आप भी यहाँ शेयर कर सकते हैं। चलिए इसके बाद एक और वेबसाइट है, ये भी बहुत बेहतरीन, बहुत काम की वेबसाइट है, इसका नाम है मिक्स डॉट कॉम और यहाँ पे आप डायरेक्ट अपने वीडियो को शेयर कर सकते हैं। अब यहाँ भी देखिए, यहाँ मेरा अकाउंट है फैयाज़ अहमद और यहाँ भी आप अपने चैनल का लिंक भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ मेरे ब्लॉग का लिंक ऐड है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे वीडियो शेयर करने का ऑप्शन है, तो नीचे मैंने अपने वीडियो शेयर कर रखे हैं और ऊपर यहाँ प्रोफाइल में अपने ब्लॉग का लिंक शेयर कर रखा है। तो यहाँ से भी देखिए, यहाँ मेरे ज़ीरो ज़ीरो फॉलोअर है। मुझे यहाँ फॉलोअर और फॉलोइंग की चिंता नहीं रहती है क्योंकि मैं यहाँ फॉलोअर और फॉलोइंग के लिए नहीं आया हूँ और ना ही मैं यहाँ पोस्ट और आर्टिकल लिखने आया हूँ। मैं सिर्फ यहाँ पे आया हूँ अपने यूट्यूब वीडियो को शेयर करने के लिए, ताकि मेरे वीडियो आठ दस वेबसाइट, अलग-अलग वेबसाइट पे शेयर हो जाए कि कहीं से कोई चीज़ मुझे मिल जाए, कहीं से कोई व्यू मिल जाए, या किसी साइट पे अगर मेरा कोई टैग रैंक हो गया, जैसे आपका टैग यूट्यूब पे रैंक होता है तो यूट्यूब के अंदर आपका वीडियो फर्स्ट में आ जाता है, उसी तरह इन वेबसाइट पे भी अगर आपका टैग, टाइटल या डिस्क्रिप्शन कोई रैंक हो जाता है तो यहाँ भी इनके सर्च में फर्स्ट पे आ जाता है। तो यहाँ जब फर्स्ट पे आ जाता है तो बहुत सारे लोग यहाँ भी देखते हैं, फिर ये लोग वहाँ जाते हैं। यहाँ कोई भी वीडियो प्ले करेगा तो ऐसा नहीं कि यहीं प्ले होगा, ये यूट्यूब में प्ले होता है, सीधा यूट्यूब के फार्मा में प्ले होता है, तो इसलिए आपको यहाँ से व्यू मिलते हैं। चलिए ये तो मिक्स डॉट कॉम हो गया। इसके बाद आता है, ये है मीडियम डॉट कॉम। यहाँ आर्टिकल लिखने वाली ये वेबसाइट है, यहाँ पे आप आर्टिकल लिख सकते हैं। अगर आपको आर्टिकल लिखने का शौक है तो आपको यहाँ से बहुत भर भर के व्यू मिलेंगे। ये बहुत आज के टाइम में तो बहुत ही फेमस वेबसाइट है मीडियम डॉट कॉम। यहाँ से बहुत सारे आर्टिकल मिल जाएंगे आपको, आप आर्टिकल लिख सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ क्या किया, मैंने यहाँ एक अकाउंट बनाया फैयाज़ अहमद के नाम से और यहाँ अपने अकाउंट में अपना लिंक शायद नहीं जोड़ा, मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन मेरा जो मेन मोटो था यहाँ पे वो क्या था मैं वो दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने एक आर्टिकल लिखा, how to get YouTube channel subscribe link. यहाँ एक फ़ोटो लगा दिया गूगल से डाउनलोड करके और नीचे यहाँ पे हिंदी में ये चार लाइन लिख दिया जिसमें मैंने बताया है कि ऑटो सब्सक्रिप्शन लिंक कैसे बनाई जाती है यूट्यूब के लिए, और एग्जाम्पल के तौर पे सीधा-सीधा अपने यूट्यूब चैनल का लिंक यहाँ पे लगा दिया है। अब ये मैंने एग्जाम्पल के तौर पे लगाया है लेकिन ये वर्क करता है। देखिए मैं इसे क्लिक करता हूँ तो न-, दूसरे नए टैब में सीधा मेरा यूट्यूब चैनल ओपन हो जाएगा और सब्सक्रिप्शन का पॉपअप बॉक्स भी आ जाएगा, जिसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया था। ये देखिए, तो यहाँ पे ये चालाकी क्या हुई कि सीधा मैंने एक आर्टिकल लिखा और एग्जाम्पल के लिए अपना ही लिंक डाल दिया। तो इस तरह से आप भी यहाँ पे आर्टिकल लिख सकते हैं और कोई भी ऐसा नहीं कि आप इसी तरह का आर्टिकल लिखें, आप किसी भी चीज़ पे आर्टिकल लिख सकते हैं और ये लिख सकते हैं कि आप इस चीज़ को वीडियो के रूप में देखने के लिए इस लिंक को क्लिक करें और नीचे अपना लिंक डाल सकते हैं। तो यहाँ से भी आपको बैकलिंक मिल जाएगा और अगर यहाँ भी लोग आते हैं तो हो सकता है कि आपके पेज पे जाएँ।
इसी तरह का एक और साइट है और वो है हब पेज। यहाँ भी मैंने लिखा है, हालांकि ये ज़्यादा नहीं चलता है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे मैंने अकाउंट बनाया है और अपने अकाउंट में यहाँ भी मैंने अपने चैनल का लिंक ऐड किया है, इसलिए मैंने इसको भी आपको बता दिया। इसके अलावा कम से कम, कम से कम डेढ़ दो सौ और वेबसाइट है जहाँ पे मैंने अकाउंट बनाया। अब तो मुझे याद भी नहीं है कि कौन-कौन से वेबसाइट पे अकाउंट बनाया है। देखिए यहाँ मैं जो भी जहाँ भी जिस भी सोशल प्लेटफॉर्म पे मैं अकाउंट बनाता हूँ, मेरा मेन एक ही मकसद होता है कि वहाँ पे प्रोफाइल क्रिएट करना और उस प्रोफाइल के अंदर जो वेबसाइट डालने का जो ऑप्शन होता है, कॉलम होता है, उसके अंदर अपने वेबसाइट का लिंक या फिर अपने यूट्यूब चैनल का लिंक डाल देना और डाल के सेव कर दो और फिर मैं भूल जाता हूँ। माई स्पेस, एच आई फाइव, इस तरह के बहुत सारे और, आ, चैनल्स, आ, सोशल साइट्स हैं जहाँ पे मेरे अकाउंट है, लेकिन मैं भूल गया हूँ कि उनका आईडी क्या है, पासवर्ड क्या है, लेकिन वहाँ से मुझे फ़ायदे मिलते रहते हैं। तो ये एक हो गया। अब इसके बाद जो बता रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो देखना आप। ये है कमेंट लिखना। आप अपने नीच के वेबसाइट या ब्लॉग पे जाके कमेंट करिए और कमेंट के अंदर अपने चैनल का लिंक मेंशन करिए। अब यहाँ पे देखिए एक वेबसाइट है, मैं दिखा नहीं सकता हूँ इसको क्योंकि कॉपीराइट का मसला हो जाएगा। यहाँ पे अगर ये चार रिस्पॉन्स यानी चार कमेंट्स हैं, तो ये जो पहला कमेंट है ना, ये मेरा है, hindi tech videos. अब यहाँ पे नीचे छोटा सा कमेंट लिख दिया हूँ, very nice article, thanks for this post. दो लाइन, एक लाइन मैंने लिख दिया और यहाँ पे अपना लिंक जोड़ दिया। अब अगर इस आर्टिकल को कोई दूसरा बंदा पढ़ेगा और अगर नीचे कमेंट सेक्शन में आएगा तो उसको यहाँ पे hindi tech videos दिखेगा। और मैं आपको बता दूं, ये जो लोग कमेंट करने वाले लोग हैं ना, ज़्यादातर लोग मेरे और आपके जैसे ही होते हैं, जो सिर्फ इस लालच में यहाँ पे कमेंट करते हैं कि उनको व्यूज़ मिल जाए। और वो लोग को पता है कि ये जो कमेंट हुए ये सब व्यूज़ वाले ही कमेंट है, तो वो देखते हैं कि अपने काम का कुछ है क्या। अगर उनको लगता है कि अबे ये तो hindi tech videos बताता है, तो हो सकता है कि वो क्लिक कर दे, और जैसे ही इसे क्लिक करेगा वो कहाँ पहुँचेगा, सीधा मेरे चैनल पे। मैंने क्लिक कर दिया और देखिए सीधा मेरा यूट्यूब चैनल ओपन हो गया। तो उस एक मिनट के कमेंट से अगर हो सकता है मुझे कभी भी एक व्यू मिल जाए तो क्या घाटा जाता है, क्यों नहीं मैं कमेंट करूं। तो मैं आपको यही कहूँगा कि आप ब्लॉग पे, वेबसाइट पे, अपने नीच पे, जिस नीच पे आप वीडियोस बनाते हैं उसी पे, ऐसा नहीं कि आप टेक वीडियोस बनाते हैं और हेल्थ वाले पे जाके आप कमेंट कर दें, नहीं। अगर आप टेक वीडियोस बनाते हैं तो टेक वाले वेबसाइट पे जाएं, टेक वाले पोस्ट के नीचे आप कमेंट करें। अगर आप एजुकेशनल वीडियोस बनाते हैं तो एजुकेशन से जुड़े हुए वेबसाइट पे आप ब्लॉग पे जाएं और एजुकेशन से जुड़े हुए आर्टिकल के नीचे ही कमेंट करें। और ये बहुत बहुत सक्सेसफुल, बहुत कारगर चीज़ है, ये बहुत बेहतरीन ट्रिक है, यहाँ से बहुत व्यूज़ मिल सकते हैं आपको। तो आप ये अगर नहीं करते हैं तो इसको करना शुरू कर दें। अब इसके बाद जो है वो फिर एक विवादित है, जिसके ऊपर पहले भी आप लोगों ने बहुत, आ, अपना गुस्सा जाहिर किया, दिखाया उस वीडियो को। हालांकि उस वीडियो में व्यूज़ मिले हैं, लेकिन फिर भी आप लोगों ने बहुत सी चीज़, बहुत सी बातें बोली और बहुत से सुनने को मिला। उसी की वजह से मुझे इस तरह के वीडियोस बनाने का मन नहीं हो रहा था, लेकिन फिर भी मैंने बनाया। वो है शेयर चैट।
अब देखिए, ध्यान से देखिएगा, इसके बारे में मैं, मैंने फिर ये वीडियो में अपने ले आया इसको। जाहिर सी बात है अगर मैं कुछ ना कुछ मैं आपको दिखाऊंगा तभी ले आया हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों में से बहुत से लोगों ने ये कहा कि इसके अब व्यूज़ काउंट नहीं होता है, यहाँ पे जो भी दिखता है वो हमारे वाई टी स्टूडियो में काउंट नहीं होता है। ठीक है, मैं आपकी बात मान लिया। मैंने उस पोस्ट में भी कमेंट किया था कि हो सकता है कि आप सही हो और मैं गलत हूँ, यहाँ के व्यू वहाँ नहीं जोड़ते हो, लेकिन यहाँ से मुझे व्यू मिलते हैं। अब कैसे मिलते हैं ये मुझे नहीं पता, यहाँ के व्यू वहाँ कैसे जुड़ते हैं वो मुझे नहीं पता, यहाँ से व्यू कितने मिलेंगे वो भी मुझे नहीं पता, लेकिन एक चीज़ मुझे पता है कि यहाँ से मुझे व्यू मिलते हैं। और यहाँ मेरे सिर्फ 10 फॉलोअर हैं और यहाँ अगर आप देखेंगे तो मेरे सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। मैंने अपने सारे वीडियोस यहाँ पे अपलोड किए हैं। और यहाँ से अब व्यू कैसे मिलते हैं, अब मैं वो आपको प्रूफ दिखाऊंगा कि मुझे व्यू कैसे मिलते हैं। तो यहाँ पे देखिए, चलिए हम वाई टी स्टूडियो में चलते हैं और वाई टी स्टूडियो के एनालिटिक में जाएंगे, अपने चैनल के एनालिटिक में, और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि मुझे यहाँ से व्यू मिले हैं कि नहीं मिले हैं। और यहाँ पे देखिए, ये हमारा वीडियो सेक्शन है, ये हमारे पूरे चैनल का एनालिटिक है, यानी पूरे चैनल का एनालिटिक है। ये हमारा वीडियो है और इसके बाजू में ट्रैफिक सोर्स है, यानी कि ट्रैफिक कहाँ से आता है। ये देखिए hindi tech videos आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है, और ये है ट्रैफिक सोर्स, इसे हम क्लिक करते हैं। एक चीज और दिखा दूं, वीडियोस दिखा दूं ताकि आपको ना लगे कि मैं किसी और चैनल की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए ड्यू रिकॉर्डर से वीडियो कैसे बनाए, ये सारे मेरे ही वीडियो है, आप ये थंबनेल देख के पहचान जाएंगे। और ये भी थंबनेल दिखा दूं और ये भी थंबनेल दिखा दूं, इसको तो आप बहुत अच्छे से जानते होंगे। और एक और थंबनेल देख लीजिए, ये भी एक थंबनेल है, और एक और थंबनेल देख लीजिए, ये सारे थंबनेल मेरे हैं, यानी कि ये जो अभी पेज आपके सामने खुला है ये मेरे चैनल का पेज है। अब हम यहाँ ट्रैफिक सोर्स को क्लिक करते हैं। ट्रैफिक सोर्स को हम क्लिक करते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे चैनल पे ट्रैफिक कहाँ कहाँ से आया, कौन कौन से सोर्स से आया। तो अब यहाँ नीचे मैं आपको दिखाऊंगा कि ट्रैफिक सोर्स में क्या क्या है। देखिए ट्रैफिक सोर्स में यूट्यूब सर्च है, सजेस्टेड वीडियोस है, ब्राउज फीचर्स है, ये सारी चीजें हैं, ठीक है, ये ट्रैफिक सोर्स में है। अब अगर यहाँ पे और यहाँ पे यहाँ पे छठे या सातवें नंबर पे देखेंगे तो एक्सटर्नल है, यानी कि बाहर से आने वाला है, यूट्यूब के बाहर से आने वाला। तो सिंपली हम एक्सटर्नल को क्लिक करेंगे और जब हम इसे क्लिक करेंगे तब हमें पता चलेगा कि यूट्यूब के बाहर से कितने व्यूज मिलते हैं। और ये लास्ट 28 डेज का है, यहाँ देख सकते हैं लास्ट 28 दिनों का डाटा है। अब इस 28 दिनों के डाटा में अगर मैं आपको स्क्रॉल करके दिखाऊं तो यहाँ पे आपको दिखेगा, यहाँ देखिए, यहाँ पे दिखेगा ये छठे या सातवें नंबर पे है इन डॉट मोहल्ला डॉट शेयर चैट, यानी शेयर चैट से 28 दिनों में मुझे 28 व्यू मिले हैं। 28 व्यू मिले हैं, जिसमें एवरेज व्यू ड्यूरेशन कितना है, 2 मिनट 30 सेकेंड, 2.30, और वॉच टाइम कितना मिला है 1.2, यानी लगभग 1 घंटा 20 मिनट। तो 28 दिन में मुझे 28 मिनट 28 व्यूज मिले हैं और लगभग 1 घंटा से ज़्यादा वॉच our मिला है। तो क्या बुरा है, जबकि मेरे सब्सक्राइबर कितने हैं वो दिखा दूं मैं आपको। यहाँ देखिए सिर्फ 10 फॉलोअर है, सिर्फ यहाँ पे 10 फॉलोअर है और सिर्फ 10 फॉलोअर में 28 दिनों में मुझे 28 व्यू मिले हैं और 1 घंटा से ज़्यादा का वॉच टाइम मिला है। तो सोचिए कि अगर आप शेयर चैट पे थोड़ा मेहनत कर लेते हैं और अपने फॉलोअर वहाँ बढ़ा लेते हैं, जो कि बहुत आसान है। गुड मॉर्निंग गुड नाइट के अगर आप मैसेजेस सुबह शाम करते हैं तो आपके फॉलोअर वहाँ बढ़ जाते हैं। मेरा पहले भी वहाँ एक अकाउंट था जिसमें तीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर थे, लेकिन वो मोबाइल नंबर बंद होने के वजह से वो अकाउंट बंद हो गया। मेरा मोबाइल नंबर बंद हो गया, ऐप को अपडेट किया, फिर वहाँ पे लॉगिन के बात आया तो फिर लॉगिन नहीं हो पाया क्योंकि ओटीपी नहीं आ पाया, तो वो बंद हो गया, तो मैंने दूसरा बना लिया। तो मुझे ये कहना है कि आप लोगों ने बोला कि शेयर चैट पे व्यू आते हैं लेकिन वाई टी स्टूडियो में नहीं आते, तो मैं फिर आपको कहूँगा कि शेयर चैट के व्यू वहाँ आते हैं और यहाँ मुझे वाई टी स्टूडियो में रिजल्ट दिख रहा है। लेकिन मैं यही कहूँगा कि आप सोचते हैं कि वहाँ पाँच सौ व्यू आ गए तो यहाँ भी पाँच सौ आ जाए, लेकिन ऐसा वहाँ नहीं होता है। क्यों नहीं होता है मुझे नहीं पता है, वहाँ के व्यू यहाँ क्यों जुड़ते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन इतना पता है कि वहाँ के व्यू यहाँ मुझे मिलते हैं। वहाँ से लोग मेरे वीडियो को देख के आते हैं, यहाँ भी देखते हैं और कमेंट में कहते हैं, लिखते हैं कि भाई मैंने आपके वीडियो को शेयर चैट पे देखा था, वो वीडियो भी आपकी अच्छी थी, इसलिए मैं आपको यूट्यूब पे यहाँ देखने आया हूँ, इसलिए मैंने वो वीडियो बनाया था। तो अगर फिर भी आपको लगता है कि शेयर चैट पे कोई आपको फ़ायदा नहीं है तो आप कोई दिक्कत नहीं है, आप उसको शेयर ना करें, इसमें कोई ज़बरदस्ती नहीं है। मैं करता हूँ तो मैंने आपको दिखाया, मैंने बताया, मुझे लगा बहुत आसान है, वहाँ बहुत सारे ट्रैफिक आते हैं, बहुत सारे लोग आते हैं, इसलिए मैंने सोचा उसके बारे में बता दो। तो अगर आपको लगता है कि ठीक है व्यूज़ मिले ना मिले कर दो, हो सकता है आज नहीं कल को व्यू मिल जाए, अगर इस नीयत से करना चाहते हैं तो आप शेयर चैट पे वीडियो रोज़ शेयर करिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपको आज ही अपलोड करके आज ही व्यूज़ एक एक लाख व्यूज़ चाहिए तो मैं कहूँगा इनमें से आप कहीं भी शेयर ना करें। और ये पूरी वीडियो आपके लिए किसी काम की नहीं है, ये वीडियो उनके लिए है जो अपने इन चीज़ों पे शेयर करके भूल जाएंगे और उनको उसका फ़ायदा धीरे-धीरे मिलेगा, हर जगह से मिलेगा, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा। तो ये पूरी चीज़ थी। अब इसके अलावा जो लास्ट में एक चीज़ है वो है, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर आप लोग बोलेंगे तो इस पर मैं वीडियो भी बनाऊंगा आगे। यहाँ पे देखिए ये एक वेबसाइट है जिसके ऊपर मेरी पूरी की पूरी आपको वीडियोस दिखेंगी, सिर्फ और यूट्यूब वीडियोस, और यहाँ पे सिर्फ यूट्यूब वीडियोस दिखेंगी मेरी, सिर्फ मेरी और किसी की नहीं। और ये वेबसाइट फ्री है और इसे आप बना सकते हैं बिल्कुल फ्री में बिना किसी टेक्निकल जानकारी के। और यहाँ पे आप अपने सारे वीडियोस को अपलोड कर सकते हैं बहुत आसानी से। और हो सकता है कि ये आपकी वेबसाइट जो कि गूगल पे ही बनी है, गूगल की ही है, हो सकता है गूगल पे रैंक हो जाए, क्योंकि ये इस तरह की वेबसाइट है गूगल पे बहुत जल्दी रैंक होती है। तो अगर ये वेबसाइट गूगल पे रैंक हो गई तो समझ लीजिए आपकी किस्मत बन गई। यानी कि अगर आप गूगल के सर्च में आने लगे तो यूट्यूब का सर्च तो बहुत छोटा है, यूट्यूब तो एक छोटी सी दुनिया है, गूगल तो गूगल का ही यूट्यूब है, इसलिए गूगल के सर्च में अगर कोई आ गया तो वो वायरल, ऐसा वायरल होगा कि फिर पूछिए मत। तो यहाँ पे मैंने इसलिए ये बना कर रखा है, शायद मेरी वीडियो, शायद मेरा ये साइट वायरल हो जाए, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वायरल हो, लेकिन अगर ये गूगल के सर्च में आ गया तो मुझे यहाँ से इतने व्यू मिलेंगे कि मैं बता नहीं सकता हूँ आपको। तो ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप ट्राई कर सकते हैं, शायद इससे आपको फ़ायदा मिल जाए। तो मैंने किया है इस उम्मीद में कि कभी ना कभी मुझे इसका फ़ायदा मिलेगा। और ये करके भूल जाना है, इसके पीछे नहीं जाना है कि भैया वहाँ से व्यू नहीं आ रहे, रोज़ वाई टी स्टूडियो ओपन करके नहीं देखना है कि व्यू नहीं आया यार, वहाँ से व्यू नहीं आया यार, वहाँ से व्यू नहीं आया, वो शेयर चैट से व्यू नहीं आया, वो गूगल साइट से व्यू नहीं आया, वो मिक्स डॉट कॉम से व्यू नहीं आया, वो ट्विटर से व्यू नहीं आया, ऐसा नहीं देखना। इन सबको करके आपको भूल जाना है। अगर आप यहाँ काम करना नहीं चाहते मत करिए, लेकिन ये सारी चीज़ें बना के भूल जाइए। अगर कभी कोई वहाँ गया तो हो सकता है आपको फ्री में एक व्यू मिल जाए, एक सब्सक्राइबर मिल जाए। तो आज, आज की वीडियो बहुत बड़ी हो गई और मुझे लगता है कि आप लोगों को शायद अच्छी जानकारी दी है, मैंने कोशिश तो की अच्छी जानकारी देने की। अगर आपको लगता है कि ये जानकारी बहुत अच्छी थी तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं गूगल साइट पे इसको कैसे बनाया जाता है बहुत आसानी से, तो वो चीज़ कमेंट करके अगर आप बोलेंगे तो मैं आपके लिए बना दूंगा वीडियो, जहां आप भी इस तरह के साइट बना सकते हैं और यहाँ पे आप अपने जो वीडियोज़ हैं उन्हें आप अपलोड कर सकते हैं। और इसमें बहुत सारे पेज बन सकते हैं। ये एक ही पेज मैंने दिखाया, देखिए मैं और आपको पेज दिखाता हूँ। ये देखिए ये सॉफ्टवेयर, ये देखिए ये भी, ये मेरे ब्लॉग का है, यहाँ भी ये सारे ये, ये आर्टिकल है, जिस किसी को क्लिक करूँगा तो मैं सीधा अपने ब्लॉग में पहुँच जाऊँगा। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे। और ये Kinemaster एडिटिंग, ये देखिए दो पेज, एक पेज Kinemaster, ये Kinemaster वीडियो एडिटिंग से जुड़ा है, यहाँ आप Kinemaster के वीडियोस हैं। तो इस तरह से आप कैटेगरी वाइज इसमें पेज बना सकते हैं, हर पेज पे अलग-अलग वीडियोस हो सकते हैं। अगर आप एजुकेशनल वीडियो चलाते हैं तो जो भी आपका प्लेलिस्ट है, हर प्लेलिस्ट के लिए अलग-अलग यहाँ पेज बना सकते हैं, हर प्लेलिस्ट पे उसी से जुड़ा वीडियो हो सकता है। तो इस तरह से इसका बहुत फ़ायदा है। अगर आप चाहते हैं कि इस पर मैं वीडियो बनाऊँ तो आप कमेंट करके बताइए और वीडियो को लाइक करिए। अगर ये वीडियो पर लाइक और व्यू आया तो मैं अगले वीडियो में ज़रूर बताऊँगा कि इसको कैसे करना है। पीसी की बैटरी भी लो हो गई, लैपटॉप की बैटरी लो हो गई। तो चलिए आज के लिए इतना काफ़ी है और कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा आपको वीडियो।